Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK चैनल में। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर इतिहास के सामान्य ज्ञान के General knowledge के 50 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आया हूँ। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। क्वेश्चन नंबर टू फिफ्टी वन और इस वीडियो का पहला क्वेश्चन, आनंद मठ के लेखक कौन है? आनंद मठ के रचनाकार कौन है? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। टोटल पचास क्वेश्चन है, पचास में से कितने क्वेश्चन के आंसर आपके सही होते आपको कमेंट करके बताना है। तो इसका उत्तर बंकिम चंद्र चटर्जी। तो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय की प्रसिद्ध रचना है आनंद मठ। तो आनंद मठ में से ही हमारा राष्ट्रगीत वंदे मातरम लिया गया है। तो इसके अलावा बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय की प्रसिद्ध रचनाएं दुर्गेश नंदिनी है, कपाल कुंडला है, देवी चौधरानी है, आनंद मठ और वंदे मातरम। जैसे वंदे मातरम आनंद मठ से संकलित किया गया है, कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। क्वेश्चन नंबर 252, भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? तो इसका उत्तर विनोबा भावे ने प्रारंभ किया था भूदान आंदोलन। अगला क्वेश्चन, देवदास उपन्यास के रचनाकार कौन है? तो इसका उत्तर है शरत चंद्र चट्टोपाध्याय देवदास उपन्यास के रचनाकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस प्रांत में सर्वप्रथम साम्यवादी सरकार की स्थापना हुई थी? भारत के किस प्रांत में सर्वप्रथम साम्यवादी सरकार की स्थापना हुई थी? तो इस क्वेश्चन के अंदर केरल राज्य में सर्वप्रथम साम्यवादी सरकार की स्थापना हुई थी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, कस्तूरबा गांधी की समाधि कहाँ स्थित है? कस्तूरबा गांधी की समाधि कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन के आगा खान महल पुणे परिसर में स्थित है कस्तूरबा गांधी की समाधि। चलते हैं अगले क्वेश्चन में, अमृत बाजार, अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना किसने की थी? क्वेश्चन नंबर 256, तो अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना किसने की थी? तो इसका उत्तर है शिशिर कुमार घोष। तो शिशिर कुमार घोष ने अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना की थी। अगला question very very important question है, सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र किसने शुरू किया था? सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र किसने शुरू किया था? तो इसका उत्तर है ईश्वर चंद्र विद्यासागर। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र शुरू किया था। अगला क्वेश्चन, सन 1901 ईस्वी में मित्र मेला नामक क्रांतिकारी संगठन की स्थापना किसने की थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका आंसर आपको पता ही होगा। तो इसका वीर सावरकर, वीर सावरकर और उनके भाई ने 1901 ईस्वी में मित्र मेला नामक क्रांतिकारी संगठन की स्थापना की थी सावरकर बंधु ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन, 1905 में स्वदेश बांधव समिति, स्वदेश बांधव समिति क्रांतिकारी संगठन की स्थापना किसने की थी? तो इसका उत्तर है अश्विनी कुमार दत्ता। तो अश्विनी कुमार दत्त ने स्वदेश बांधव समिति क्रांतिकारी संगठन की स्थापना की थी। तो कब की थी? तो 1905 ईस्वी में की थी। अगला question, lecture from Colombo to Almora, lecture from Colombo to Almora किसके अनुभव पर आधारित है? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इसका उत्तर है स्वामी विवेकानंद के अनुभव, अनुभव पर आधारित है lecture from Colombo to Almora. अगला क्वेश्चन, दुनिया के मजदूर एक हो, दुनिया के मजदूरों को एक होने का नारा किसने दिया था? तो इसका उत्तर कार्ल मार्क्स ने दिया था दुनिया के मजदूरों को एक होने का नारा। क्वेश्चन नंबर 262, आधुनिक रूस का निर्माता किसे कहा जाता है? आधुनिक रूस का निर्माता किसे कहा जाता है? तो इसका उत्तर है स्टालिन। स्टालिन को आधुनिक रूस का निर्माता कहा जाता है। Question number 263, बोल्शेविक क्रांति के नेता कौन थे? तो बोल्शेविक क्रांति के नेता कौन थे? तो इसका उत्तर लेनिन। लेनिन थे बोल्शेविक क्रांति के नेता। अगला क्वेश्चन, आधुनिक फ्रांस का निर्माता किसे कहा जाता है? आधुनिक फ्रांस का निर्माता किसे कहा जाता है? तो इसका उत्तर नेपोलियन बोनापार्ट। तो नेपोलियन बोनापार्ट को आधुनिक फ्रांस का निर्माता कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, जर्मनी के आर्थिक राष्ट्रवाद का पिता किसे माना जाता है? जर्मनी के आर्थिक राष्ट्रवाद का पिता किसे माना जाता है? तो इसका उत्तर फ्रेडरिक लिस्ट। तो फ्रेडरिक लिस्ट को जर्मनी के आर्थिक राष्ट्रवाद का पिता माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 266, फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक किसे कहा जाता है? फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक किसे कहा जाता है? तो इसका उत्तर है सेंट साइमन। तो सेंट साइमन को फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक कहा जाता है। Question number 267, the last judgement और the call of man, the last judgement the call of man किसकी रचना है? तो इसका उत्तर है माइकल एंजेलो की रचना है द लास्ट जजमेंट और द कॉल ऑफ मैन। अगला क्वेश्चन, समाजवाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? समाजवाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो इसका उत्तर रॉबर्ट ओवेन ने किया था। रॉबर्ट ओवेन ने समाजवाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। क्वेश्चन नंबर 269, महात्मा गांधी ने सत्याग्रह क्रियाविधि सबसे पहले कहाँ प्रयोग की थी? तो महात्मा गांधी ने सत्याग्रह का प्रयोग सबसे पहले कहाँ किया था? तो इसका उत्तर चंपारण में किया था। महात्मा गांधी ने सत्याग्रह का क्रियाविधि का सब क्रियाविधि का सबसे पहले प्रयोग।
अगला क्वेश्चन, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा के रचनाकार कौन है? तो इसका उत्तर इकबाल है, मोहम्मद इकबाल है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा के रचनाकार। अगला क्वेश्चन, जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय भारत का वाइसराय कौन था? जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय भारत का वाइसराय कौन था? तो इसका उत्तर है लॉर्ड चेम्सफोर्ड। तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड जलियांवाला बाग हत्याकांड नरसंहार के समय भारत के वाइसरॉय थे। अगला क्वेश्चन, दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम क्या है? दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम क्या है? तो इसका उत्तर इंडियन ओपिनियन। तो दक्षिण अफ्रीका में प्रकाशित महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम है Indian Opinion. Question number two seventy three, Indian Liberal Federation की स्थापना किसने की थी? इंडियन लिबरल फेडरेशन की स्थापना किसने की थी? तो इसका उत्तर एस एन बनर्जी ने की थी, इंडियन लिबरल फेडरेशन की स्थापना। Question number two seventy four, Bal Gangadhar Tilak को किसने अशांति का जनक कहा था? बाल गंगाधर तिलक को किसने अशांति का जनक कहा था? तो इसका उत्तर वैलेंटाइन सिरोल। तो वैलेंटाइन सिरोल ने बाल गंगाधर तिलक को अशांति का जनक कहा था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 270, महात्मा गांधी ने किस कानून को काला कानून कहा था? महात्मा गांधी ने किस कानून को काला कानून कहा था? तो इसका उत्तर रोलेट एक्ट। तो रोलेट एक्ट को महात्मा गांधी ने काला कानून कहा था। Next question, very very important question, Mahatma Gandhi को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? तो इसका उत्तर नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहा था। क्वेश्चन नंबर 277, भारत में जब क्रिप्स मिशन आया उस समय भारत का वाइसराय कौन था? भारत में जब क्रिप्स मिशन आया उस समय भारत का वाइसराय कौन था? तो इसका उत्तर है Lord Linlithgow. Lord Linlithgow Bharat में जब क्रिप्स मिशन आया तब भारत का वाइसराय था। क्वेश्चन नंबर 278, भारत की आज़ादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? भारत की आज़ादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका उत्तर जीबी कृपलानी थे। जीबी कृपलानी भारत की आज़ादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन, पंजाब केसरी का खिताब किसको दिया गया था? किसे पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है? तो इसका उत्तर लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर टू एटी, राजनीतिक स्वतंत्रता राष्ट्र की प्राणवायु है। राजनीतिक स्वतंत्रता राष्ट्र की प्राणवायु है, यह कथन किसका है? इसका उत्तर है अरविंद घोष का है। राजनीतिक स्वतंत्रता राष्ट्र की प्राणवायु है, यह कथन। Question number two eighty one, Lord Hardinge, Lord Hardinge ने बंगाल विभाजन किस वर्ष रद्द किया था? यहाँ पे रद्द किया था। लॉर्ड हार्डिंग ने बंगाल विभाजन को किस वर्ष किस वर्ष रद्द किया था? तो इसका उत्तर 1911 में लॉर्ड हार्डिंग ने बंगाल विभाजन को रद्द किया था। अगला क्वेश्चन, अल हिलाल, अल हिलाल समाचार पत्र किसके द्वारा राष्ट्रीयता के प्रचार के लिए शुरू किया गया था? अल हिलाल समाचार पत्र किसके द्वारा राष्ट्रीयता के प्रचार के लिए शुरू किया गया था? तो इसका उत्तर अब्दुल कलाम आजाद द्वारा राष्ट्रीय राष्ट्रीयता के प्रचार के लिए शुरू किया गया था अल हिलाल समाचार पत्र। Question number two eighty three, the nation in the making, the nation in the making नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका उत्तर सुरेंद्र नाथ बनर्जी है, the nation in the making नामक पुस्तक के लेखक। क्वेश्चन नंबर 284, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1905 के बनारस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1905 के बनारस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इसका उत्तर गोपाल कृष्ण गोखले थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1905 के बनारस अधिवेशन के अध्यक्ष। क्वेश्चन नंबर टू एटी वर्ष अठारह सौ सत्तावन, एटीन फिफ्टी सेवन के विद्रोह में किसने सबसे पहले अपना बलिदान दिया था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किसने सबसे पहले अपना बलिदान दिया था? तो इसका उत्तर मंगल पांडे। तो मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सबसे पहले अपना बलिदान दिया था। क्वेश्चन नंबर 286, मंगल पांडे कहाँ के विप्लव से जुड़े थे? मंगल पांडे कहाँ के विप्लव से जुड़े थे अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में? तो इसका उत्तर है बैरकपुर विप्लव से जुड़े थे मंगल पांडे। क्वेश्चन नंबर 287, अठारह सौ चौपन, एटीन फिफ्टी फोर की वुड डिस्पैच, वुड डिस्पैच की उपलब्धियों का मूल्यांकन करने के लिए किस आयोग का गठन किया गया था? अठारह सौ चौपन की 1854 की वुड डिस्पैच की उपलब्धियों का मूल्यांकन करने के लिए किस आयोग का गठन किया गया था? तो इसका उत्तर है हंटर आयोग का गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन, किस आंदोलन के दौरान वंदे मातरम गायन के लिए राजद्रोह की संज्ञा दी गई थी? किस आंदोलन के दौरान वंदे मातरम गायन के लिए राजद्रोह की संज्ञा संज्ञा दी गई थी?
इसका उत्तर है स्वदेशी आंदोलन। तो स्वदेशी आंदोलन के दौरान वंदे मातरम गायन के लिए राजद्रोह की संज्ञा दी गई थी। क्वेश्चन नंबर 289 सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्मदिन को राष्ट्रीय एकता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो जैसे कि सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्म जन्म जयंती के दिन राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है और किस तारीख को मनाया जाता है? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका उत्तर इकतीस अक्टूबर को हर वर्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्मदिन के दिन राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 290 किसने सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी थी? तो वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी थी? तो इसका उत्तर बारडोली की महिलाओं ने, जो बारडोली सत्याग्रह हुआ था उसका नेतृत्व वल्लभ भाई पटेल ने किया था, तो उसकी बारडोली की महिलाओं ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि थी उपाधि दी थी, सम्मानित किया था। क्वेश्चन नंबर 291 हैदराबाद स्टेट को भारतीय गणतंत्र का हिस्सा बनाने के लिए कौन सा ऑपरेशन सरदार पटेल ने चलाया था? हैदराबाद स्टेट को भारतीय गणतंत्र का हिस्सा बनाने के लिए कौन सा ऑपरेशन सरदार पटेल ने चलाया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका मतलब ऑपरेशन पोलो चलाया गया था हैदराबाद हैदराबाद स्टेट को भारतीय गणतंत्र का हिस्सा बनाने के लिए। क्वेश्चन नंबर 292 राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? तो इसका दंती दुर्ग ने की थी राष्ट्रकूट वंश की स्थापना। क्वेश्चन नंबर 293 मानव द्वारा प्रयुक्त पहली धातु थी। तो मानव द्वारा प्रयुक्त पहली धातु कौन सी थी? तो इसका होता है कॉपर थी मानव द्वारा प्रयुक्त प्रथम धातु। क्वेश्चन नंबर 294 यूरोपियों ने में से कौन स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारी के रूप में सबसे अंत में आए थे? यूरोपीय में से कौन सबसे अंत में आए थे? तो इसका मतलब फ्रांसीसी सबसे अंत में आए थे। क्वेश्चन नंबर 295 डचों ने अपनी पहली फैक्ट्री 1605 ईस्वी में कहाँ स्थापित की थी? तो मछलीपट्टनम में स्थापित की डचों ने अपनी पहली फैक्ट्री 1605 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 296 ब्रिटेन के किस ब्रिटेन के साथ बेसिन की संधि किस पेशवा ने की थी? ब्रिटेन के साथ बेसिन की संधि किस पेशवा ने की थी? तो इसका उत्तर बाजीराव द्वितीय ने की थी ब्रिटेन के साथ बेसिन की संधि। क्वेश्चन नंबर 297 मराठा राज्य संघ की स्थापना किस पेशवा के समय में हुई थी? मराठा राज्य संघ, यहाँ पे राज्य है, मराठा राज्य संघ की स्थापना किस पेशवा के समय में हुई थी? तो इसका उत्तर है बालाजी विश्वनाथ पेशवा के समय में हुई थी मराठा राज्य संघ की स्थापना। क्वेश्चन नंबर 298 शिवाजी, यहाँ पे छत्रपति शिवाजी महाराज और मुगलों के बीच कौन सी संधि हुई थी? छत्रपति शिवाजी महाराज और मुगलों के बीच कौन सी संधि हुई थी? तो इसका उत्तर पुरंदर की संधि हुई थी छत्रपति शिवाजी महाराज और मुगलों के बीच।
Question number two ninety nine, Gwalior राज्य की स्थापना किसने की थी? ग्वालियर राज्य की स्थापना किसने की थी? तो इसका उत्तर है जीवाजी राव सिंधिया। तो जीवाजी राव सिंधिया ने की थी ग्वालियर राज्य की स्थापना। Question number three double zero three hundred और इस वीडियो का ये आखिरी क्वेश्चन है, किस मराठा सरदार ने सेना का गठन यूरोपीय ढंग से किया था? किस मराठा सरदार ने सेना का गठन यूरोपीय ढंग से किया था? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इस क्वेश्चन महादाजी सिंधिया, तो महादाजी सिंधिया ने यूरोपीय ढंग से की थी अपने सेना का सरदार ने सेना का गठन। तो किस मराठा सरदार ने सेना का गठन यूरोपीय ढंग से किया था? तो महादाजी सिंधिया ने। दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो, तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों आपको स्टडी के रिलेटेड या एजुकेशन के रिलेटेड या General knowledge के रिलेटेड कोई भी तरह का किसी क्वेश्चन पूछना हो या किसी भी तरह की हेल्प चाहिए तो आप डायरेक्टली हमारे इंस्टाग्राम आईडी पे मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी की लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है और हमारे Dream KBC GK का फेसबुक पेज भी है, आप हमारा फेसबुक पेज लाइक कर सकते हो और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हो और, और टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। अगर हमारे वीडियो आपको अच्छे लगते हैं, हेल्पफुल लगते हैं और किसी भी तरह की हेल्प चाहिए तो इंस्टाग्राम आईडी पे मैसेज कीजिए, आपको टाइम टाइम पे रिप्लाई अवश्य मिलेगा। तो हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।